भी है लो वैलकम दूसी आ इंटर्नेक्शन ओन नाइन च्लासे कैसे बच्छा आपलों आप आप हम एंवन इस वान इस पाइं जैसे कि बच्छा आपलों जानते हो हम chapter number 6 की reading कर रहे हैं और हमने जो है इसमें बहुत से changes अभी तक हम पढ़ चुके हैं तो today we are going to discuss about some more things about this chapter जो की हमारा chapter क्या है? chapter का name क्या है? changes around us हमने बहुत से changes के बारे में अभी तक जाना है कि हमारे आसपार जितनी भी चीजे होती हैं उनमें किस प्रकार से क्या-क्या changes होते हैं? कुछ changes अपने आप होते हैं कुछ changes naturally होते हैं, कुछ changes reversible होते हैं जिनको वापस दोराया जा सकता है reverse किया जा सकता है और कुछ changes कैसे होते हैं irreversible होते हैं जिनको reverse नहीं किया जा सकता तो आज हम उसी topic को आगे continue गर रहे हैं देखें अब यह हमने इतने सारे changes पढ़ लिए हैं लेकिन हमें यह भी पता होना चाहिए कि यह changes होते हैं तो आज का जो topic है हमारा यही है कि यह changes है वो कैसे होते हैं तो चलिए हम इस topic को आज शुरू करते हैं देखें changes caused by heating or cooling देखें कुछ changes ऐसे होते हैं जो थंडा करने पर होते हैं या कुछ गरम करने पर heat करने पर object को या substance को जब हम गरम करते हैं तो change होते हैं या फिर हम थंडा करते हैं तो changes होते हैं या फिर हम उसके उपर कोई pressure डालते हैं तब change होते हैं तो इसके कई कारण हो सकते हैं, change होने के, ठीके, तो एक-एक करके हम वो reasons जा लेंगे, ये changes क्यों होते हैं, तो सबसे पहले हम लेते हैं, changes caused by heating or cooling, तो जो changes heat करने पर, object को और cool करने पर, मालीजे हम ने किस सबस्स разб aquesta खो ठंडा किया तो उसमें क्या चेंज आया और किस प्रकार का चेंज आया और क्यू हुआ मालीजे , हमने किस सबस्स。 हीत किया तो उसमें चेंजीश सा आए जह कैसे हुए तो ये सब चीज़े हम अब यहाँ पर देखेंगे चलिए शुरू करते हैं सबसे पहले Certain things become hot कुछ चीज़े गरम होती है On heating जब हम उनको गरम करते है ये आप लोगों ने अपने गर में रोजे जाम भल देखते होगे कोई भी चीज ऐसी होती है जिसको अगर हम गरम करें तो वो क्या होती है Hot हो जाती है And cold on cooling अगर हम किसी चीज़ को ठंडा करने के लिए रख देते हैं फ्रीज के अंदर तो ठंडी भी हो जाती है तो ये चेंज आप लोग अपनी डेली लाइफ में रोज देखते हो किसी चीज़ को हमें ठंडा करना हो तो हम उसको ठंडा कर देते हैं किसी चीज़ को अगर हमें गरम करना है तो हम उसको गरम कर देते हैं गरम करने के लिए हम उसको उसका temperature increase करना पड़ता है और ठंडा करने के लिए हमें इसका temperature जो है देखिए, first example जो मैंने यहां पर लिया है, वो है, water का ही example मैंने लिया है, देखिए, on heating water, जब हम water को गरम करते हैं, the temperature of water rises, यानि बढ़ जाता है, ठीक है, तो जो water का temperature है, वो कैसा होता है, वो बढ़ जाता है, जब हम इसको heat करते हैं, यानि की गरम करते हैं, and it becomes hot, और हमारा water कैसा हो गया, hot हो गया, यानि की गरम हो गया, आप सभी ने कभी ने कभी water गरम किया होगा अपने घर में, ठीक है, तो क्या करते हैं हम उसको, जब temperature हम उसको rise करते हैं, temperature बढ़ाते हैं water का, तो वो जो है change हो जाता है, पहले ठंडा था, फिर उसके बाद उसमे जो है निशकर्ष निकालते हैं कि objects become hot on heating, इससे क्या निशकर्ष निकलता है, क्या observation होता है, कि जो भी objects होते हैं, ठीक है, उनको अगर हम heat करते हैं, heat करते हैं, यानि कि गरम करते हैं, तो क्या होगा, वो hot हो जाते हैं, गरम हो जाते हैं, तो यह इसका, जो है, निशकर्ष न करता है क्या निकला, objects become hot on heating, यदि हम किसी object को गरम करते हैं, heat करते हैं, या उसका temperature increase करते हैं, तो ओब्जेक्ट कैसा हो जाता है, हमारा hot हो जाता है, यानि गरम हो जाता है, तो object जो है हीट करने पर गरम हो जाते हैं, hot हो जाते हैं, next देखिए, यहाँ पर भी इसको हम reverse कर लेते हैं, उल्टा कर लेते हैं, when we keep water in a refrigerator, जब हम water को क्या दरते हैं, refrigerator के अंदर रखते हैं, fridge के अंदर रखते हैं, for some time, कुछ समय के लिए, ठीक है, the temperature of water falls, यानि कि जो water का temperature है, वो कैसा हो जाता है, वो fall हो जाता है, यानि कि गिर जाता है, कम हो जाता है, ठीक है, and it becomes cold, और हमारा water कैसा हो जाता है, cold हो जाता है, यानि कि थंडा हो जाता है, तो इससे हमारा क्या result निकला, कि objects become cold, on cooling, तो जो objects होते हैं, यदि उनको cool किया जाए, ठंडा किया जाए, तो वो कैसे हो जाते हैं, cold हो जाते हैं, ये भी example, ये भी जो है आप लोग अपने धर पे रोज करके देखते होगे, आप जो है water को फ्रिज में रखते होगे ठंडा होने के लिए, तो क्या होता है, जब आप water को नॉर्मल वाटर को या घरम पानी को भी, hot water को भी, अगर फ्रिज के अंदर रखोगे, तो थोड़े टाइम के बाद, एक दो बंडे के बाद ही आप देखोगे, कि उसका temperature जो है, वो बिल्कुल low हो जाता है, डाउन हो जाता है, और हमारा पानी, हमारा जो water है, फ्रिज के अ हो जाता है, वो ठंडा हो जाता है, cold हो जाता है, ठीक है, आगे देखिए, आगे देखो बच्चो, the process of heating and cooling goes on in nature as well, याने कि यह जो cooling है और heating की जो process होती है, यह nature में भी होती है, अपने आप, यह ना, naturally भी होती है, जैसे water को हम heat करते हैं, या cold करते हैं, तो हम घर में भी करते हैं, लेकिन वो human made हो गया, वो हम अपने द्वारा करते हैं, ठीक है, लेकिन नेचर में भी यह process अपने आप होती है, ठीक है, कैसे होती है, the days are warm due to the heat of this sun, देखो, एक example तो हम यहाँ पर रोजी करते हैं कि दिन के समय में जब sun की light अर्थ के उपर पड़ती है, तो day का जो temperature होता है, वो कैसा होता है, ज्यादा होता है, और वहीं पर हम यदि night का temperature देखें, या night के समय क्या होता है, जो sun की light है, वो अर्थ के उपर नहीं पड़ती है, ठीक है, तो earth क्या हो जाती है, खूल हो जाती है, ठंडी हो जा नाइट का जो समय है वो उस टाइम पर आप लोग बहार जाकर देखो तो आपको टेमप्रेचर में थोड़ा डिफरेंस नजर आएगा और दिन के समय में यदि आप बहार निकलते हो तो आपको बहुत ज़्यादा हीट महसूस होती है घर्मी महसूस होती है ठीक है ना तो वो अभी कैसे होता है यह सब नेचुरल ही हो रहा है जब सन की लाइट अर्थ के उपर पड़ती है तो उस टाइम पर जो टैमप्रेचर है याने कि दे के समय में दिन के समय में टैमप्रेचर ज्यादा होता है तो जब हम बहार की बहार जाते हैं तो हमें उस टाइम गर्मी लग सधन की लाइठ तुमें है तो अर्थ का होता है वह क्या होता है ठोड़ा कम हो जाता है तो हम leisurely बाहर चले बढहने हैं ठीड कि नेचरल भी ये सारी पूल और ही इंग जो है नेचर में अपने आह पोती रहते हैं Second example देखिए, land bridge and sea bridge are also caused by heating and cooling of land and sea water. देखिए, जब यह land bridge और sea bridge क्या होती है? यह समुद्री हवाएं और जो land पर चलने वाली हवाएं होती है, जमीन पर हवाएं चलती है. जब डे के समय में आप लोगों ने देखा होगा कि temperature जादा होता है, तो earth जो है वो गरम हो जाती है, तो क्या होगा, जब heat, जब जो air है वो क्या होती है, उस temperature की वज़े से, क्या होती है, गरम हो जाती है, जो earth का temperature होता है, उसकी वज़े से air गरम हो जाती है, तो आप लोगोंने कभी महसूस भी किया होगा, कि दिन के समय में अगर जब हम बहार कहीं जाते हैं तो जो हवा है वो हमें गरन लगती है है ना गर्मी के मौसम में ज़्यादा तर आप लोगों ने फिल किया होगा और उसी प्रकार से जो सी ब्रिज है यानि कि जो समुद्र से उठने वाली जो हवाए है वो हमें ठंडी मैंसूस होती है कभी आप मैंसे कोई बच्चा ऐसी जगा पर गया हो जहां पर समुद्र हो जिसे मुंबई कोलकाता ऐसी जगा पर समुद्र पाए जाते हैं तो वहां पर क्या है वहां की जो आसपास की जगा है समुद्र के असपास की जगा तो वहां पर लोगों को ठंडी हवा फील होती है तो वह जो हवा है वो उस वाटर के कारण कैसी हो जाती है ठंडी ओजाती है तो अधितों वो लैंड की तरफ से लेकिन उसके वह वारण तो वहां आसपास के जो लोग रहने वाले होते हैं। इसे मैशस होती है वो उनको धंडी हवा मैसूस होती है। जबकि हम ज़हां जहां पर सी नहीं है, समुध्र नहीं है तो दिन के जमय में हमें जो हमारे असपास air होती है वो हमें कैसी मैसूज होती है गरम लगती है हमें ठीक है तो इसी प्रकार से यह जो air है वो भी temperature के खारण जब उसको ज्यादा temperature मिला तो कैसी हो गई गरम हो गई ठीक है और जब उसको कम temperature मिला तो कैसे हो गई वो थंडी हो कूल हो गई ठीक है तो लैंड ब्रीज और सी ब्रीज आर ओंसो कोस्ट बाई हीटिंग एंड पूलिंग ओफ लैंड एंड सी वाटर यहां तक आप लोगों काई हो सभी को अच्छे से समझ में आया होगा